जय हिंद दोस्तों, A2b2 study की यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, d pharma entrance exam 2023 का फर्स्ट राउंड के अलॉटमेंट का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। रिजल्ट में बहुत से स्टूडेंट को गवर्नमेंट कॉलेज तो कुछ को एडेड कॉलेज, इसके अलावा बहुत ही अधिक छात्रा में छात्रों को प्राइवेट कॉलेज अलॉट हुआ है और आपके रैंक के आधार पर ही आपको कॉलेज मिला हुआ है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक स्टूडेंट का लाइव आपको बताएंगे कि कैसे कॉलेज को फ्रीज या फिर फ्लॉट करना है, कब करना है, कब नहीं करना है, सभी डिटेल आपको यहाँ पर बताया जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर आपको, यहाँ पर हमने एक स्टूडेंट का लॉगिन किया है। आपको यहाँ पर आना है, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट पर आपको क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर हम सीट अलॉटमेंट रिजल्ट का यहाँ पर क्लिक कर दिया है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको जब ऊपर आएंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा है, क्या क्या दिख रहा है। देखिए सीट अलॉटमेंट रिजल्ट जो कि आपने ऑलरेडी देख लिया है, इसलिए यहाँ पर कंप्लीटेड दिखा रहा है। देखिए विलिंगनेस सबमिटनेस, सबमिशन का ऑप्शन दिख रहा है, तो ये अभी इनकम्प्लीट है, यानी विलिंगनेस अभी आपने नहीं सबमिट किया है। देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना रिजल्ट चेक करना है। रिजल्ट चेक करने के बाद आपको सबमिट विलिंगनेस में जाना है। सबमिट विलिंगनेस में अगर आपको कॉलेज जो मिला हुआ है वो पसंद है तो आपको फ्रीज करना है या फिर फ्लॉट करना है। देखिए सबसे पहले हम सबमिट विलिंगनेस पे क्लिक करें, इससे पहले हम आपको दिखा दें सीट अलॉटमेंट रिजल्ट पर कि आपको इस बच्चे को कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। देखिए इस स्टूडेंट का रैंक जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, करीब 3225 इसका रैंक है और एसटी इस बच्चे का कैटेगरी है। इसे देखिए कॉलेज जो मिला हुआ है वो है जनता polytechnic और ये एडेड कॉलेज है जहांगीराबाद में, ठीक है। ये कॉलेज इन्हें अलॉट हुआ है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि इन्होंने बोला है कि मुझे कॉलेज पसंद है, कॉलेज को लॉक कर दीजिए यानी फ्रीज कर दीजिए। तो चलिए आपके सामने ही हम यहाँ पे सबमिट विलिंगनेस के ऑप्शन पे यानी सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर रहे हैं। देखिए सेकंड वाले के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको ऊपर स्क्रॉल करना है। ऊपर स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर दो ऑप्शन जो है वो शो हो रहे हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं। पहला ऑप्शन दिख रहा है क्या, फ्रीज नो अपडेशन, यानी आप तभी फ्रीज करेंगे जब आपको कोई भी चेंजेस नहीं करने होंगे। Implies the candidates willingness to accept the remain with the program and the institute allotted to you, ठीक है। यानी आपको जो कॉलेज मिला हुआ है, ठीक है, उसको आप अगर फ्रीज करना चाहते हैं तो आपको इस पहले वाले ऑप्शन पे, पहले वाले गोले पर क्लिक करना है। दूसरा कंडीशन, आपको कॉलेज मिला हुआ है, आप उसको float करना चाहते हैं, यानी आपको कॉलेज मिला है, आपको पसंद नहीं है, आप चाहते हैं कि सर मुझे कॉलेज नहीं चाहिए, मुझे दूसरा कोई कॉलेज मिल जाए, ठीक है, तो उस कंडीशन में आप float यानी दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इस स्टूडेंट को कॉलेज पसंद है, उसको फ्रीज करना है, इसलिए हम फ्रीज वाले यानी पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम फ्रीज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे फ्रीज के ऑप्शन पे आप टिक करेंगे तुरंत आपसे आपका पासवर्ड मांगा जाएगा। यहाँ पे हमें पासवर्ड फिल करना होगा। चलिए हम यहाँ पे पासवर्ड जो है वो फिल कर लेते हैं। पासवर्ड यहाँ पे क्लिक करके हमें यहाँ सबमिट बटन दिख रहा है आपको, इस सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर लेना है। चलिए यहाँ से हम सबमिट वाले बटन पे जो है उस पर क्लिक कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया है और ओके कर दिया है। देखिए सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते ही आपका जो है विलिंगनेस सबमिट हो जाएगा। और जब आप यहाँ पे ऊपर देखेंगे तो आपको यहाँ पे डेट भी मेंशन हो जाएगा। देखिए accept and freezing no updation, यानी कोई अपडेट नहीं किया है, जो कॉलेज मिला है वही आपको पसंद है, उसी को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। देखिए यहाँ पर डेट भी मेंशन किया गया है उनतीस दो हज़ार तेईस, ठीक है, आज आपने किया है और इसका एक आईपी एड्रेस भी आपको शो हो रहा है। ओके, तो चलिए अब हम आगे वाले ऑप्शन पे चलते हैं। दोस्तों इस पहले वाले ऑप्शन के बाद आपको क्लिक करना है पे फी एक्सेप्टेंस फ़ी, यानी अगर आपको कॉलेज पसंद है तब भी आप अगर एक्सेप्ट करते हैं या फिर float करते हैं तो आपको फ़ीस पेड करना होता है। चलिए इस ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको दिखेगा कि आपको कौन सा कितना अमाउंट जो है वो पेड करना है। देखिए हम यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा क्या, देखिए आप जिस भी अकाउंट से पैसे भेजना चाह रहे हैं जो कि रिफंड हो जाता है तो आपको उसकी डिटेल फिल करनी होगी। जैसे कि हम देख रहे हैं नेम ऑफ अकाउंट होल्डर, यानी अकाउंट जिसके नाम पर उसका नाम, उस अकाउंट का नाम यानी बैंक अकाउंट का नंबर डालना होगा। एक बार फिर से आपको यहाँ पर फिल कर करके कंफर्म करना होगा कि आपने सही डाला हुआ है। I F S C code यानी इलाहाबाद इंडियन बैंक हो, एस बी आई बैंक हो, B O B bank of Baroda, जो भी आपका बैंक हो, H D F C bank हो, उस बैंक का I F S C code आपको डालना होगा। इसके बाद आपको बैंक का नाम, कौन सा बैंक है उसका नाम डालना है। इसके बाद ब्रांच जो है आपका नज़दीकी बैंक जहाँ से आपने खुलवाया है खाता, उसका नाम यहाँ पे डालना होगा। इतना डिटेल डालने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है you are required to pay an amount of R S बत्तीस सौ पचास। दोस्तों आपको बता दें ये जो बत्तीस सौ पचास रुपये अमाउंट आप पेड कर रहे हैं, ये अमाउंट ऐसा नहीं है कि आपने इसे पेड कर दिया तो ये आपका डूब गया। ये आपका जो भी निर्धारित फीस है jeecup का, उसी फीस में आपको ये ऐड कर लिया जाएगा। यानी आपकी फ़ीस जो है, एडेड कॉलेज की फ़ीस जो है वो लगभग उन्नीस हज़ार रुपये है। कितना है? उन्नीस हज़ार से लेकर के बीस हज़ार लगभग फीस इसका है 2023 में। और इस फीस में अगर आप बत्तीस सौ पचास रुपये पेड कर देते हैं तो इसमें ये माइनस हो जाता है और इसके बाद आपको करीब पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह यानी सोलह हज़ार कुछ रुपये आपको फिर से पेड करने होंगे, ठीक है। जो कि आप एडमिशन जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा कर आएंगे तब आपको इसको पेड करना होगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट का भी ऑप्शन कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप इस ऑनलाइन, यहाँ पे आपको दिख रहा है ना ऑनलाइन पेमेंट, तो आपको इस पर जैसे ही टिक करेंगे तो आपको ऑनलाइन पेमेंट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आपको पे फी पर क्लिक करना होगा और आप चले जाएंगे पेमेंट के ऑप्शन पे, वहाँ पे आप जाकर के पेमेंट कर पाएंगे। अच्छा सर, इसके बाद क्या करना होगा? देखिए जैसे ही आप पेमेंट डन कर देते हैं, आपका पेमेंट हो जाता है, तुरंत आपका ये तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो एक्टिवेटेड हो जाएगा। हाँ, फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन है, इस पर दिया गया है choose reporting centre for document verification for freeze candidate, यानी जो फ्रीज करेंगे ना केवल उन्हीं को यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है। तो देखिए अब फीस पेमेंट कर लेते हैं, जैसे ही फीस एक्सेप्टेंस यानी एक्सेप्ट करने का फीस पेड कर देते हैं, तुरंत आपका वो कॉलेज आपके लिए लॉक हो जाता है, यानी आपकी वो सीट किसी और को किसी भी हालत में नहीं दी जाएगी, वो सीट आपके लिए रिजर्व हो जाएगी। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एक सेंटर चूज करना होगा। सेंटर की जो लिस्ट है वो ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दी गई है वीडियो, आप जा करके देख सकते हैं। कम्युनिटी टैब में जाइए वीडियो के, वहाँ पर देख सकते हैं, या फिर टेलीग्राम पर भी हम दे देंगे। वहाँ पर जितने भी पूरे यूपी में गवर्नमेंट कॉलेज हैं और एडेड कॉलेज हैं, उनको बनाया गया है हेल्प सेंटर। उस हेल्प सेंटर पर, यानी अगर आप मिर्ज़ापुर से हैं, मान लीजिए आप मिर्ज़ापुर से रहते हैं, ठीक है, या फिर आप मान लीजिए वाराणसी से हैं, तो जिस भी ज़िले में आप चाहें आप जाकर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। वहाँ पर आपको कॉलेज चूज करना है। कॉलेज चूज करने के बाद आपको सिलेक्ट कर लेना है। आप उस कॉलेज में, उस ज़िले में जो भी कॉलेज होंगे आपको उसका नाम शो हो जाएगा। आप उस कॉलेज में जा कर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं। बिल्कुल भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि डेट जो है वो एक अक्टूबर तक है। कब तक है? एक अक्टूबर तक है। तो आप एक अक्टूबर तक कभी भी जा कर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अपने निर्धारित हेल्प सेंटर पर करा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, जैसे ही आप फीस पेमेंट कर लेते हैं और यहाँ पे जो हेल्प सेंटर है वो चूज़ कर लेते हैं। हेल्प सेंटर चूज करने के बाद आपको करना क्या है, आपको एक लिस्ट जो है, आपको एक नोटिस जो है वो डाउनलोड आपके हो जाएगा। उस नोटिस में आपको साफ तौर पे लिखा होगा कि आपको जिन जो, जो आपने हेल्प सेंटर चूज किया है ना, वहाँ पर जा कर के आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेना है, ठीक है। तो इतना तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। दोस्तों, जैसे ही आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लेते हैं, जैसे आप गए हुए हैं हेल्प सेंटर पर, जैसे ही आपका हेल्प सेंटर हो जाता है, जैसे ही आप उस कॉलेज से बाहर आते हैं, जैसे ही वो टीचर बोल देंगे कि आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया और आप जाइए, आपका हो गया है, तो आप जैसे ही बाहर आते हैं, आप तुरंत 24 आवर, इसका विशेष ध्यान रखेंगे, नहीं तो आपको जो कॉलेज मिला है वो भी हाथ से निकल जाएगा। आपको 24 घंटे के अंदर क्या करना होगा, यहाँ पर आकर के ये जो डाउनलोड सीट अलॉटमेंट लेटर है ना, वो तो आप कभी भी डाउनलोड कर सकते हैं। वो आपको लेकर जाना है आपके कॉलेज में, जो जिस कॉलेज आपको मिला हुआ है, ठीक है, आपके कॉलेज पर जहाँ पे आपको कॉलेज मिला हुआ है वहाँ पर। लेकिन देखिए, आपको आना है पे एडमिशन फ़ी। अब ये एडमिशन फ़ी जो है वो अलग-अलग होता है। देखिए, इनका जो है एडेड कॉलेज है तो इनका फ़ीस जो है वो उन्नीस हज़ार है, ठीक है। तो इस उन्नीस हज़ार में अगर आप एस टी कैटेगरी के हैं, एस सी कैटेगरी के हैं, तो इस उन्नीस हज़ार में, क्योंकि आपने बत्तीस सौ पचास रुपये ऑलरेडी पेड कर रखा है, तो इसमें आपको करीब दस हज़ार के अंदर ही कम ही अमाउंट होते हैं जो कि आपको ऑनलाइन पेड करना होगा। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं या फिर अदर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के हैं तो आपको पूरी की पूरी फ़ी जो है, जो सोलह हज़ार करीब फ़ी होती है, पूरे की पूरी फ़ी पेड करनी होगी, ठीक है। जैसे ही आप डी वी करा कराएंगे, जैसे ही आप ये पेमेंट कर देते हैं, आपका एडमिशन हो गया। क्या हो गया? आपका एडमिशन जो है वो डन हो गया। और अब आप अपने कॉलेज में जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है उसमें आप एक सप्ताह के भीतर, सात दिन के अंदर, या फिर आप चाहे तो अगले ही दिन जा कर के अपना डॉक्यूमेंट, जो भी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हो, high school, intermediate, Aadhaar card, ठीक है, इसके साथ साथ मेडिकल सर्टिफिकेट वगैरह लगता है, डॉक्यूमेंट की लिस्ट आपको दे दी जाएगी, वो सभी लेकर के आपको अपने कॉलेज में जाना है और आपका एडमिशन जो है वो कंफर्म हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको पूरा प्रोसेस अच्छे से समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप हमें इंस्टाग्राम पे या टेलीग्राम पे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे हम आपके हर एक क्वेश्चन का जवाब दे देंगे।